इस प्रकार दोस्तों हम देखते हैं सबसे पहले लैपटॉप योजना कि ये लैपटॉप योजना क्या होती है और कौन कौन इसके पात्र होते हैं, कौन से विद्यार्थी इसके पात्र होते हैं। प्रति वर्ष कक्षा आठ, दस व बारह की बोर्ड परीक्षा में उत्कृष्ट परिणाम देने वाले छात्र छात्राओं को लैपटॉप वितरण किया जाता है। यानी कक्षा आठ, दस व बारह की बोर्ड परीक्षा में जो टॉपर्स होते हैं उनको प्रतिवर्ष जिला स्तर पर लैपटॉप वितरण किया जाता है। उसके बाद में है इंस्पायर्ड अवार्ड योजना। कक्षा छः से दस में अध्ययन करने वाले सृजनात्मक मौलिक वैज्ञानिक विचार वाले बालक बालिकाओं को अपने विचारों को मूर्त रूप देने के लिए दस हजार रुपये प्रोत्साहन राशि के रूप में वैयक्तिक सहायता प्रदान की जाती है। यानी इंस्पायर अवार्ड योजना जो है ये ऐसे विद्यार्थी जो सृजनात्मक मौलिक वैज्ञानिक विचार वाले होते हैं उनके लिए होती है और इसके लिए इनको दस हज़ार रुपये प्रोत्साहन राशि के रूप में दिए जाते हैं। इसके लिए आपको बता दूँ, इंस्पायर योजना के आवेदन अभी शुरू है और पंद्रह अक्टूबर लास्ट डेट है। आप चाहो तो कक्षा छः से दस में अध्ययन करने वाले बालकों को, विद्यार्थियों को आवेदन करवा सकते हैं। अगली जो योजना है वो है मुख्यमंत्री हमारी बेटी योजना। मुख्यमंत्री हमारी बेटी योजना कक्षा दस की बोर्ड परीक्षा में जिले में प्रथम व द्वितीय स्थान प्राप्त करने वाली छात्रा को कक्षा ग्यारह व बारह में अध्ययनरत रहते हुए पंद्रह हजार रुपये प्रतिवर्ष एक मुफ्त सहायता व एक लाख रुपये छात्रावास व कोचिंग के बिल प्रस्तुत करने पर भुगतान किया जाता है। स्नातक व स्नातकोत्तर कक्षाओं में अध्ययनरत रहते हुए पच्चीस हजार रुपये प्रति वर्ष एक मुफ्त सहायता व दो लाख रुपये छात्रावास व कोचिंग के बिल प्रस्तुत करने पर भुगतान किया जाता है। तो ये है मुख्यमंत्री हमारी बेटी योजना। इसके बाद में अगली योजना देखते हैं, इंदिरा प्रियदर्शनी अवार्ड योजना। कक्षा आठ, यह इंदिरा प्रियदर्शनी अवार्ड कक्षा आठ, दस व बारह की बोर्ड परीक्षा में जिले में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाली छात्रा को क्रमशः है चालीस हजार, पचहत्तर हजार, एक लाख रुपए स्कूटी एवं स्कूटी प्रदान की जाती है। यानी आठवीं, दसवीं और बारहवीं कक्षा में जिले में टॉप करने वाले छात्राओं को क्रमशः चालीस हजार, पचहत्तर हजार, अगर कक्षा आठ में है तो चालीस हजार, कक्षा दस में है तो पचहत्तर हजार और कक्षा बारह में है तो एक लाख रुपये व स्कूटी प्रदान की जाती है। यह है इंदिरा प्रियदर्शनी अवार्ड। अगला है गार्गी पुरस्कार। कक्षा दसवीं की बोर्ड परीक्षा में पचहत्तर प्रतिशत अंक प्राप्त कर कक्षा ग्यारह व बारह में नियमित अध्ययन करने वाली छात्रा को तीन हज़ार रुपये प्रतिवर्ष देय होता है गार्गी पुरस्कार में। यानी कक्षा दसवीं में अगर पचहत्तर प्रतिशत अंक प्राप्त कर लिए तो ग्यारह व बारह में अध्ययन करने पर उसे तीन हज़ार रुपये प्रतिवर्ष देय होता है गार्गी पुरस्कार के अंतर्गत। अगली है छात्रवृत्ति। अलग अलग वर्ग के विद्यार्थियों को अलग अलग प्रकार की छात्रवृत्ति प्रदान की जाती है। सबसे पहले हम देखते हैं नंबर एक छात्रवृत्ति एस सी। एस सी जो वर्ग है उनके छात्रों को दे छात्रवृत्ति। कक्षा छः से आठ छात्र सात सौ पचास रुपये पर ईयर और छात्रा बारह सौ पचास रुपये। छः से आठ में अध्ययन करने वाले छात्र को सात सौ पचास व छात्रा को बारह सौ पचास रुपये देय होता है। इसी प्रकार कक्षा नौ से दस में छात्र छात्रा दोनों को तीन हज़ार रुपये छात्रवृत्ति देय होती है यदि वो एस सी वर्ग के है तो। कक्षा ग्यारह से बारह में छात्र छात्रा को तेईस सौ रुपये प्रतिवर्ष देय है यदि वो कक्षा बारह, ग्यारह व बारह के छात्र है और एस सी वर्ग से है। इसी प्रकार एस टी को हम देखते हैं तो कक्षा छः से आठ छात्र सात सौ पचास रुपये है और छात्रा बारह सौ पचास रुपये है। कक्षा नौ से दस में छात्र छात्राओं को समान रूप से तीन हज़ार रुपये प्रतिवर्ष देय होता है। इसी प्रकार कक्षा ग्यारह से बारह में छात्र छात्रा को तेईस सौ रुपये प्रतिवर्ष देय होते हैं एस टी के विद्यार्थियों को। अब हम देखते हैं ओबीसी। ओबीसी वर्ग के छात्रों कक्षा छः से दस छात्र छात्रा हज़ार रुपये प्रतिवर्ष देय होते हैं और कक्षा ग्यारह से बारह में छात्र छात्रा दोनों को सोलह सौ रुपये प्रतिवर्ष देय छात्रवृत्ति होती है। इसी प्रकार एसबीसी जो वर्ग है उसमें कक्षा छः से आठ छात्रा छात्र पाँच सौ रुपये, छात्रा हज़ार रुपये, कक्षा नौ से दस छात्र छः सौ रुपये, छात्रा बारह सौ रुपये, कक्षा ग्यारह से बारह छात्र छात्रा तेईस सौ रुपये समान रूप से दे होते हैं एसबीसी वर्ग के छात्रों को। अब हम देखते हैं अल्पसंख्यक वर्ग के जो छात्र होते हैं माइनॉरिटीज़ के, उनके लिए कक्षा एक से दस कक्षा के छात्र छात्राओं को पाँच हज़ार रुपये प्रतिवर्ष देय होते हैं। तो ये थी कुछ योजनाएँ जिनका की लाभ विद्यार्थी ले सकते हैं। मैं आशा करता हूँ कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे सभी के साथ शेयर करें ताकि ये महत्वपूर्ण जानकारी जो है वो सबके पास पहुँचे। जय हिंद, जय भारत।